यूपीए ने अपना नाम बदल करके आईएनडीआईए रख लिया। वो अपने आप को इंडिया कहलवाना चाहती है, लेकिन प्रधानमंत्री ने खुद ही उसका नाम घमंडिया रख दिया। तो इस घमंडिया गठबंधन के पीछे के रचनाकार कौन है? जानकारी के मुताबिक पूरी स्क्रिप्ट लालू प्रसाद यादव ने लिखी। लालू को यह साफ लग गया है कि अब वो सजायाफ्ता अपराधी हैं, राजनीति में तो वो खुद नहीं आ सकते, लेकिन बिहार की सत्ता अपने बच्चों को थमाने की उन्हें बहुत जल्दबाजी है। वो हर हाल में नीतीश कुमार को बिहार की गद्दी से हटाकर केंद्र का सपना दिखाकर हटाना चाहते थे और लगातार उन्हें लगता था कि यदि विपक्ष एक नहीं होगा तो उन्हें सजा होगी और वो फिर जेल चले जाए। जल्दबाजी इस कदर थी लालू यादव को कि उन्होंने इंडिया गठबंधन बनवाया यूपीए से हटा करके। लेकिन बिहार, Uttar Pradesh और झारखंड में जो जातिवाद का समीकरण है उसमें ये इंडिया गठबंधन कई जगह पर मात खा रहा था। लालू प्रसाद यादव कभी बूढ़ा बाल साफ करो का नारा देने का आरोप उन पर लगता है, मतलब ब्राह्मण, भूमिहार, राजपूत और लाला, मतलब कायस्थ, इन चार जातियों के खिलाफ नफरत पैदा करके ही लालू पिछड़ों के नेता बने और बाद में एमवाई समीकरण बनाया। अब इस लालू प्रसाद यादव ने क्या एक दिलचस्प चाल चली है? क्या यह महज संयोग है या प्रयोग? Uttar Pradesh, बिहार और झारखंड, इन तीनों सटे हुए राज्यों को एक कल्चर वाले राज्य में, एक खान पान से प्रभावित इन राज्यों में कांग्रेस अध्यक्ष एक ही जाति का है। अभी कांग्रेस ने अजय Uttar Pradesh कांग्रेस का अध्यक्ष बना दिया। इससे पहले कुछ दिन पहले अखिलेश सिंह को मदन मोहन झा के जगह पे अध्यक्ष बनाया और झारखंड में यह प्रयोग कांग्रेस का झारखंड में उसी ढंग का भी रहा राजेश ठाकुर के साथ। राजेश ठाकुर झारखंड कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, अखिलेश सिंह बिहार कांग्रेस के और अजय सिंह अब यूपी कांग्रेस के। ये तीनों भूमिहार जाति से हैं, जिनका वोट परसेंटेज बिहार जैसे प्रदेश में भी मात्र 1.5 है। तो जब जातिगत आधार पर यह खेल होता है तो फिर सवाल यह है कि कांग्रेस से ने भूमिहार जाति पर यह दांव क्यों खेला है। यदि लालू की राजनीति को आप समझेंगे तो लालू ने कांग्रेस को क्या ये समझा दिया कि बिहार, यूपी और झारखंड में अब भी ब्राह्मणों का एक बड़ा समुदाय इस भ्रम में है कि राजीव गांधी ब्राह्मण थे, पंडित नेहरू ब्राह्मण थे, इंदिरा गांधी ब्राह्मण थी, इसीलिए आप देखेंगे कि बिहार में अब भी ब्राह्मणों का एक बड़ा वर्ग कांग्रेस का वोटर है।
और भूमिहारों का बड़ा वर्ग आज भी अब पूरी तरह से कांग्रेस विरोधी है और लालू यादव के खिलाफ तो एकदम से ताल ठोके है। तो भूमिहारों का वोट किसी भी हाल में बिहार, यूपी और झारखंड में लालू यादव और उनके सहयोगी गठबंधन को नहीं मिलता। और ब्राह्मण इस भ्रम में है, मानते हैं कि लालू यादव ने इस कदर अपमानित किया बिहार में, फिर भी ब्राह्मणों ने कांग्रेस के साथ गठबंधन होने के कारण भाजपा से बड़ी हद तक दूरी बिहार के कुछ एक सम ब्राह्मणों ने बना करके रखा है। तो ये प्रयोग है या बस सिर्फ यूं ही मान लिया जाए कि संयोग है, लेकिन जो कुछ भी हो है बहुत दिलचस्प कि जातिवादी राजनीति करने के खिलंदरों ने एक ऐसी जाति पर दांव लगाया है जो संख्या बल में बेहद कम है। तो कांग्रेस को क्या लालू इन्हीं सब चीजों में उलझा कर रखकर अपनी राजनीतिक दांव पे चल रहे हैं? और कांग्रेस सालों से बिहार में लालू के कंधे पर लटक कर बैताल बनी रह गई है। जो लालू कांग्रेस को सत्ता से बाहर करके बिहार में स्थापित हुए, कांग्रेस ने अपने आप को बस उसी का पिछलग्गू बना लिया। Uttar Pradesh में भी कमोबेश यही स्थिति रही। जहां जहां से कांग्रेस को जो पार्टी सत्ता से बाहर करती है, कांग्रेस उसी की लटकन बनकर रह जाती है, चाहे वो बिहार में आरजेडी की हो, Uttar Pradesh में समाजवादी पार्टी की हो, अब delhi और पंजाब में देखिए ना आम आदमी पार्टी, सुपारी जैसी पार्टी की। तो ये कांग्रेस की व्यवस्था है या अतीत में उसके द्वारा किए गए ऐसे कर्म जिसकी सजा देश की जनता उसे ऐसे दे रही है कि उसे खुद लग रहा है कि वो भरोसे के लायक नहीं रही, इसीलिए क्षेत्रीय छत्रपक छत्रपों के कंधों पर लटक कर वो सत्ता में बनी रहना चाहती है। ये वीडियो विश्लेषण कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि आपको पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।